हर हर महादेव मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि N नाम के जातक एवं C नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का आपसी जीवन कैसा होगा। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में ASTRO MANDIR को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे अपना नाम कमेंट कर दें एवं वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुने। मित्रों, इस नाम के दोनों जातक यदि एक साथ में प्रेम जीवन या वैवाहिक जीवन में आते हैं तो एक दूसरे को समझने के लिए आपको एक दूसरे के बीच में जो मतभेद होगा, जो आपसी अनुकूलता की कमी होगी, तो इन दोनों बातों पर आपको विचार करना चाहिए, क्योंकि C नाम के जातक स्वभाव से बहुत ज़्यादा बौद्धिक, निवर्तमान एवं चटपटे होते हैं एवं इस नाम के जातक स्वभाव से बहुत ज़्यादा चंचल होते हैं। इस नाम के लोगों को हंसी मजाक करना बहुत ज़्यादा पसंद होता है। मित्रों, आपको बता दें कि इस नाम के जातक समय के हिसाब से अपने अंदर बदलाव करने में बहुत ज़्यादा माहिर होते हैं एवं इसके अलावा इस नाम के जातक अपने जीवन में स्वतंत्र होना, आज़ाद होना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। लेकिन यदि N नाम के लोगों की बात करें तो इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा गुप्त, केंद्रित, प्रखर एवं दृढ़ निश्चय वाले होते हैं। मित्रों, आपको बता दें कि इस नाम के दोनों लोगों का संबंध बहुत ज़्यादा चुनौतीपूर्ण होगा, क्योंकि इन दोनों के आपसी जीवन में C नाम के लोगों का स्वभाव बहुत ज़्यादा मजा लेने वाला होता है, लेकिन N नाम के जातक अपने जीवन में हर चीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा तेज, बहुत ज़्यादा प्रखर होते हैं एवं इस कारण से इन दोनों के बीच में आपसी अनुकूलता की कमी हमेशा होती है। मित्रों, N नाम के जातक एवं C नाम के जातक, इन दोनों की अच्छाई एवं इनकी बुराई को जानने के बाद यदि इनके वैवाहिक जीवन की बात करें तो इन दोनों का दाम्पत्य जीवन सामान्य रहेगा। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के नीचे अपने इष्ट देवता का नाम कमेंट कर दें। धन्यवाद।